आनन्द धाम की ओर धर्म प्रसंग में महापुरुष स्वामी शिवानंद जी महाराज, अध्याय छियासी, पृष्ठ संख्या दो सौ सड़सठ, बेलूर मठ, शुक्रवार चार मार्च 1932। एक दीक्षित भक्त स्त्री के पति अभी कुछ दिन हुए नहीं रहे। उस दग्ध हृदय ने शोकातुर और पागल के समान अत्यंत विलाप करते हुए पत्र लिखा है। स्तब्ध होकर उस पत्र को सुनते सुनते महापुरुष जी बीच बीच में कहने लगे, ओह, अब नहीं सुन पा रहा हूँ। पत्र पढ़े जाने के बाद कुछ देर तक आँखें मूंदे हुए बैठे रहे और फिर कहा, महामाया लीला कर रही हैं और मनुष्य शोक ताप से कष्ट पा रहा है। यह सब कौन समझेगा? मनुष्य यदि थोड़ा यह सब सोचे, संसार की अनित्यता का चिंतन करे, तभी बच सकता है। वह तो दिन रात माया में डूबा रहता है। बीच बीच में मृत्यु का चिंतन करना अच्छा है। कितने प्रकार से जगत की नश्वरता आँखों के सामने खेलती रहती है, इसकी कोई गिनती नहीं। फिर भी जीव को चैतन्य नहीं होता। इसी का नाम है माया। ठाकुर प्राय इसी गीत को भक्तों के सामने गाया करते थे। यह कहकर मानो शोक से अभिभूत हो कंपित कंठ से महापुरुष महाराज गाने लगे। ए मनी महामायार माया, रेखे छे की कुहक करे, ब्रह्मा विष्णु अचैतन्य, जीवे की ता जानते पारे, बिल करे घुनी पाते, मीन प्रवेश करे ताते, गतायातेर पथ आछे, तबु मीन पालाते नारे, गुटी पोकाए गुटी करे, पाला लेओ पालाते पारे, महामायाए बद्ध गुटी आपनार जाले आपनी मरे। मनुष्य ठीक रेशम के कीड़े के समान है, स्वयं ही माया का संसार रचकर उसमें बद्ध हो शोक ताप से जलकर मर रहा है। जिन्हें मेरा मेरा कह रहा है, उनमें से ही कोई भी उसका अपना नहीं है, सो समझता ही नहीं। एक तो देह धारण करना ही कितना कष्टप्रद है, फिर उसके ऊपर यह माया की सृष्टि। बेचारा मनुष्य भी भला क्या करे। महामाया की आवरणी शक्ति से मुक्त होकर भोगते भोगते मर रहा है। महामाया का व्यापार किसी भी तरह जाना नहीं जा सकता। यह सब उनकी नाशिनी शक्ति का खेल है। इसीलिए ठाकुर कहते थे, माँ तुम्हारी लीला भला कौन समझ सकता है? मैं समझना भी नहीं चाहता। कृपा करके अपने श्री चरणों में शुद्ध भक्ति और शुद्ध ज्ञान दो, यही मेरी प्रार्थना है।
ठाकुर बहुधा यह कहा करते थे, मैं तो उन्हीं की वाणी कह रहा हूँ। एक बार जब गिर पड़ने से ठाकुर का हाथ टूट गया था, उस समय उनकी अवस्था बालक जैसी थी। वे एक दिन एक छोटे बच्चे की तरह धीरे धीरे टहल रहे थे और माँ से कह रहे थे, माँ, तुम्हें तो देह धारण करना पड़ा नहीं, देह धारण का कष्ट तो तुमने जाना नहीं। कुछ देर तक चुप रहकर, ओह ओह, ताज़ा पति शोक। यह कहते हुए महापुरुष जी जोरों से रोने लगे। बाद में नेत्र निमीलित कर ध्यानस्थ हो बैठे रहे। मानो उस स्त्री के पति वियोग के शोक को स्वयं के भीतर खींच लिया हो। ओम श्री रामकृष्ण अर्पणमस्तु।